हेलो फ्रेंट्स मैं अमित धिली मैट्रो वुलोग चैनल के आपका सवागत है अगर आप चैनल पर पहली बार रहे हैं तो चैनल को सिस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को स्प्रेश कर लें तक हर नीग वीडियो का अपडेट आपको टाइंट उटाई मिलता रहे हैं अभी म नहीं को सिय बताता हूं कि प savings लाइन से रेड लाइन का इंटरॉसे टैन यि ब有人 कितना तो मैं भी इंक लाइन बें आपको दिखाता हूं ये फ्रेंद्स मैं धी फिंग लाइन को और रेड़ लाइन के इंट्रेंज विए जा रहा हूं तो आप देखते रहे हैं इस साइड में एक्सिलेटर नहीं है तोड़ा पागे की साइड है एक्सिलेटर तो मैं अभी शीडियों सही चला जाता हूं और आपको दिखाता हूं कितना टाइम लगता है रेड लाइन के इसका इंटरचेंज कैसे होता है इसका इंटरचेंज लंबाई देगा अजाद पुर्वी तरह है देखिए रेड लाइन के लिए इसका इंटरचेंज होता है इसका इंटरचेंज लेटर पे फुल बीड़ जमा है अच प्राउड कम कैसे है तो प्रेंट्स एक्षिलेटर से हम उपर आ तो के हैं यह देखिए इस पर यह सिगनल भी लगाया हूँ है इस प्रेड लाइन के लिए आप इधर जाना है और पैरों के निशान इस पर भी दिये गए हैं कि तागी कोजी भी अंजान पेसंटर को तकलीब ना हो लाइन चाहिए करने में देख सकते हैं आप तुरा लमबा है देख लीजिए विंक लाइन के इस प्रेशन है पूंपेस अर्स्त्रीप चैनी नई नई पैंटिंग की गई है वह आप समय आग्याने वाली वीडियो में दिखाता रहो हूं कि इतना लंबा है और कि इतना टाइम पादता है कि इंट्रजेंज करने के देख लाइन की पूरी रहती है कि इस एंजरों कि कि इस बहुत लंबा इंटर्चेंज है दोस्तों इसे ही में जेंटा लाइन का है और ऐसे ही पिंक लाइन का है इसे पिंक लाइन का कि मुझे दो बहुत लंबा लगता है और वास्ता है इंट्रचेंज करने में इनको बहुत ज्यादा है लगवग पांस मिनट लगते हैं तो अभी आप देख सकते हैं यह लाइन जो है रिठाला की और जाती है और उस साइड का जो है देखता हूं आपको शहीदी स्थल नियुकर सेटा की और तो हम उस वाले ट्रैक से चलेंगे तो उस साइड मेरे को दिखा है एक्सिलेटर जो कि मजारा हूं कम से कम भी पांस मिनट लग जाते हैं अगर आप पूरी तेजी से चलोगे तो भी पांस मिनट लगें इसको चेंज करने में वह ज्यादा लंबा इंटर चेंज है अब देखने हैं अब देखने हैं अब मैं सही दिस्तल नहीं प्रस एड़ा की और जाने वाली मैट्रों जाव मां जबी रेट लाइंट है